नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं एसपीएन नाइन न्यूज। इस वक्त मेरे सहयोगी राकेश सर मौजूद है। राकेश सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आप।
लगातार देखिए चुनावी यात्रा जो हमारे टीम का निकला है उसको लेकर जो सी वोटर के सर्वे आ रहे हैं वो मेन स्ट्रीम मीडिया के माध्यम से आप देख रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड के सर्वे हैं, जो बुजुर्ग के, जो तजुर्बेकार लोग हम उनसे मुखातिब होते हैं, वो हम आपके साथ जो है अनुभवी सहयोगी के साथ आपके साथ रखते हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि पहले अहमदाबाद, फिर गांधीनगर, अब मेहसाणा हमारी टीम आज आ चुकी है। बहुत सारे आज क्षेत्रों को हमने कवर किया विधानसभा को, और वीडियो रिकॉर्ड भी है जो आपके सामने पब्लिश हो जाएंगे। राकेश सर, हमने दो सर्वे किए, जनता का रिव्यूज़ भी अच्छे हैं। तीसरा आज सर्वे है, इस सर्वे में क्या बदलाव देख रहे हैं?
देखिए आसिफ जी, जो अहमदाबाद और गांधीनगर विधानसभा क्षेत्र थे, अधिकतर विधानसभा क्षेत्र वहाँ पे शहरी हैं। तो शहरी विधानसभा क्षेत्र के मुद्दे देखिए, वहाँ पे अधिकतर लोग वर्किंग क्लास है या बिजनेस क्लास लोग हैं, तो वो, वो उन लोगों के अपने एक अलग मुद्दे हैं। उनके लिए सबसे जो बड़ा मुद्दा है वो महंगाई का मुद्दा है।
एग्जैक्टली,
तो वो महंगाई वाला जो मुद्दा है वो वहाँ पर चुनाव में रहेगा। लेकिन उसके इतर मसला ये है कि महंगाई वाले मुद्दे के बाद भी रुझान अधिकतर लोगों का bjp की तरफ ही दिखा, क्योंकि अहमदाबाद में विकास उस स्तर पर हुआ, गांधीनगर में भी विकास, व्यापारी वर्ग का विकास हुआ है और शहरी विधानसभा क्षेत्र है तो शहर में शहर के तरीके से विकास हुआ है और वर्किंग बिजनेस क्लास है तो वो लोग थोड़ा सा महंगाई को वर्किंग क्लास लेकर परेशान था।
व्यापारिक
जीएसटी वगैरह पर जैसे हम लोगों ने टेक्सटाइल मार्केट पे भी सर्वे किया और वहाँ के प्रेसिडेंट से भी बात की, तो जीएसटी का एक मसला था, लेकिन हाँ जी।
राकेश सर, मैं माफ़ी चाहता हूँ रोकने के लिए, टेक्सटाइल का आपने जिक्र कर लिया है तो उस दिन सुबह से शाम हो गई, हम लोग को इंटरव्यूज़ नहीं मिले, ना वाइट मिले। मैं एक हालांकि सवाल बीच में ले आता हूँ, यूपी के वक्त भी डर का माहौल था, दहशत का माहौल था, लोग बोल क्यों नहीं रहे, इंटरव्यू देने से बच क्यों रहे, इसको आपने कैसे ऑब्जर्वेशन किया, बोल क्यों नहीं रहे?
देखिए, मसला मैं जैसे हम लोग टेक्सटाइल के लिए छिब्बेवाड़ गए थे ये और नरोडा भी गए, तो वहाँ पर जो बड़ी टेक्सटाइल मिल्स है उन्होंने बात करने से एकदम मना कर दिया।
हम्म,
ऑफ द रिकॉर्ड बात कर रहे थे लेकिन ऑन कैमरा लोग नहीं बात कर रहे थे।
हम्म,
कारण उसका देखिए ये था कि जो छिब्बेवाड़ का क्षेत्र है या नरोडा का क्षेत्र है, वहाँ पर बड़ी इंडस्ट्री है टेक्सटाइल की, लेकिन छिब्बेवाड़ में मीडियम और स्मॉल एंटरप्राइजेस ज़्यादा हैं। तो उन लोगों का यही कहना था कि एक साल बाद तो इंडस्ट्री खुली, अब पॉलिटिकल बात होगी तो सरकार की नज़रें इनायत कब हमारी तरफ गलत तरीके से चली जाए और फिर हम लोग इस मतलब घेरे में आ जाए, इस घेराव में आ जाए, सरकार की नज़र में आ जाए और फिर इंडस्ट्री पे या बिजनेस पे कोई बात ना आ जाए।
हम्म, फर्क पड़ जाए बिल्कुल।
कुछ व्यापारियों से बात की तो उन्होंने ये भी बोला कि यहाँ पे कई व्यापारी जीएसटी वगैरह नहीं देते, इस वजह से भी मसला था बचने का।
हम्म,
और तीसरा जो सबसे बड़ा कारण मुझे समझ में आया ये है कि हमारा प्रोसेसिंग हम किस तरीके से काम करते हैं, डिज़ाइन वगैरह कॉपी ना हो जाए, इस वजह से भी लोग बच रहे थे।
बिल्कुल।
लेकिन लोग बच रहे हैं और व्यापारी भी खुलकर बात नहीं कर रहे हैं इस चुनाव में।
नहीं कर रहे हैं। और ये इस तरह से इंटरनली एक जो है bjp को सपोर्ट मिला है। राकेश सर, पिछली बार आपने प्रिडिक्शन दिया था कि bjp देखिए 100 प्लस तो ला रही हैं और इस बार जो है एक से ती, एक सौ तीस से 35 के बीच bjp को बताई जा रही है। आम आदमी पार्टी को हम लोग भी देख रहे हैं सेकेंड नंबर पे आ रही है। अब कैसे देख रहे हैं कि हिमाचल में कल वोटिंग होने वाली है, हालांकि रिजल्ट तो सामने ही आएंगे, इसको कैसे देखा जाए कि आम आदमी पार्टी की तरफ से हर स्टार प्रचारक हैं, मनीष सिसोदिया हैं, खुद सीएम के चेहरा वो भी हैं, अरविंद केजरीवाल जी हैं, bjp की तरफ से नहीं है। कब उनकी एंट्री होगी, चाहे सिंधिया साहब हो, स्मृति ईरानी हो, सीएम योगी आदित्यनाथ हो, जेपी नड्डा gujarat में नहीं आ रहे, कैसे देख रहे हैं, क्या लेट करने की वजह क्या है bjp की तरफ से?
देखिए, लेट करने की वजह में हम लोग पहले भी बातचीत कर चुके हैं, साबरमती से हम लोगों ने बात दर्शकों तक पहुंचाई थी कि bjp का अभी सारा फोकस हिमाचल पर है।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
हिमाचल में जो उनका एक ऐतिहासिक जीत का जो सपना है, यानी मिशन रिपीट जो उन्होंने नाम दिया है, तो उस पर सारा फोकस है अभी bjp के केंद्रीय नेतृत्व का भी, शीर्ष नेतृत्व का, पहली पंक्ति के नेता भी वही हैं, दूसरी पंक्ति के भी, तीसरी पंक्ति के नेता भी वही हैं।
हम्म,
तो अभी सारा फोकस bjp का मिशन रिपीट पर है। कारण उसका ये भी है कि देखिए, यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्थायी प्रभाव का राजनीतिक छवि है, जिससे लोग जुड़े हुए हैं। तो ये मतलब कि मसला यही है कि घर की बात है कि घर के लोगों को जाकर कम समय में भी समझाया जा सकता है। हिमाचल को भी घर बोलते हैं, लेकिन हिमाचल के लोगों का राजनीतिक माहौल और राजनीतिक समझ अलग है। वो लोग बार-बार चीज़ों को बदल रहे हैं। नब्बे के दशक से हम लोग देख रहे हैं कि एक बार एक पार्टी, एक बार दूसरी पार्टी। तो इसलिए bjp चाह रही है कि एक अ, स्टोन, माइल स्टोन और एक पॉलिटिकल माइल स्टोन हम लोग वहाँ करें, जैसे उत्तराखंड में किया, और मिशन रिपीट को सक्सेसफुल करना चाहते हैं। इसलिए पूरी ताकत अभी bjp ने हिमाचल में झोंकी हुई है। कल चुनाव खत्म हो जाएंगे, उसके बाद bjp के दौरे gujarat में शुरू हो जाएंगे।
हम्म। gujarat में देखने को मिला। ठीक है। अ, राकेश सर, एक सवाल जो बहुत अहम है, हालांकि, अ, हम, अ, मेरे सहयोगी ने जो है हार्दिक पटेल का इंटरव्यू भी किया, आप दर्शकों ने देखा भी होगा, अ, लेकिन हार्दिक, अ, राकेश सर, सवाल ये है, bjp ने अड़तीस, अ, जो है पुराने विधायकों का जो है पहले तो नाम हटा दिया है, उनको काट टिकट नहीं दिया है। जो congress से bjp में उनको टिकट मिला, जिसमें हार्दिक पटेल बहुत बड़े नाम है। कैसे देख रहे हैं इसका bjp को फायदा मिलेगा या नुकसान मिलेगा? मैं दर्शकों को बता दूं कि हार्दिक पटेल का हमारे सहयोगी ने इंटरव्यू भी किया, एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हमने आपको दिखाया भी है। कैसे देख रहे हैं, एक तो उनसे बात कर कर भी टिकट भी मिल गया है उनको, और कितना bjp से जो भी, अ, जो है congress से bjp में आया है उनको भी टिकट लगभग को मिला है, कितना फायदा इसका मिलेगा?
देखिए, bjp ने ये पूरी नीति के तहत ही किया है, जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है।
हम्म।
देखिए, अगर आप राधनपुर सीट करें तो अल्पेश ठाकुर हैं, अल्पेश ठाकुर, फिर वीरमगाम से आपके हार्दिक पटेल हैं। उसके बाद जैसे आज हम लोग मेहसाणा के, के ऊंझा विधानसभा सीट में थे, तो वहाँ पे डॉक्टर आशा पटेल, वो अब मैं आपको दर्शकों को जानकारी के लिए बता दूं कि 2017 में वो congress से जीती, फिर 2019 में उपचुनाव हुए, वो bjp से जीती। तो जो bjp ने एक टारगेटेड लोगों को अपनी पार्टी में मिला है, ऐसा नहीं है शक्ति सिंह गोहिल को नहीं लिया है, या bjp ने देखा है कि कौन सा समुदाय हमसे नाराज़ है और वो समुदाय के नेता जो congress से bjp में आए हैं उनको टिकट दिया गया है।
हम्म।
मैं एक मसला और बता दूं आपको, जैसे आज हम लोग मेहसाणा में हैं, नितिन भाई पटेल को टिकट नहीं मिली है।
हम्म।
देखिए, नितिन भाई पटेल ने खुद लिख के केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड को ये दिया है कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता, मैं संगठन के तौर पर काम करना चाहता हूँ। विजय रूपाणी, विजय रूपाणी को इस बार टिकट नहीं दिया गया।
हम्म।
विजय रूपाणी ने भी लिख कर दिया है कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता, मैं संगठन में काम करना चाहता हूँ। तो देखिए, bjp ने कई ऐसे बड़े चेहरों के भी नाम हटाए हैं, चाहे वो पॉलिटिकली हो या उसके पीछे कोई और पॉलिटिकल वेंडेटा हो, लेकिन जनता में मैसेज गया है कि bjp में शीर्ष नेतृत्व पार्टी से ज़्यादा, पद से ज़्यादा संगठन की तरफ काम कर रहा है और ऐसे करके लोगों को, बड़े नामों को हटाया गया और उसके बाद नए नामों को भरा गया।
अच्छा।
और जो congress से आया है, ये दोहा पो, पो तो है यहाँ पर bjp के लिए थोड़ा नूरा कुश्ती पार्टी के अंदर तो चलेगी, क्योंकि सेटिंग कई विधायकों की टिकट को काट दिया गया है। जैसे आज मैं बात करूं कि हम जब आप कवर कर रहे थे बेचारजी विधानसभा, तो बेचारजी विधानसभा से अभी सीट किसको टिकट दी जाएगी नहीं पता, कंफर्म नहीं पता है।
जी जी। कंफर्म नहीं। हम्म।
तो ये मसला है। तो bjp ने कई सिटिंग विधायकों का काटा है, लेकिन हाँ फायदा मिलेगा।
हम्म।
अगर हार्दिक पटेल की आप चर्चा कर रहे हैं तो पटेल समुदाय जो नाराज था वो पटेल समुदाय जुड़ेगा bjp से।
हम्म। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है। चलिए, जब विधायकों की बात हो रही है, स्टार प्रचारकों की बात हो रही है, मैं मुद्दों पे आऊं, क्योंकि देखिए मुद्दे जैसे जैसे हम अलग-अलग क्षेत्र में जा रहे हैं बदलते जा रहे हैं और वो उस पर मैं आऊँगा। लेकिन एक सवाल राकेश सर, मैं congress की तरफ जरा जाना चाह रहा हूँ, क्योंकि हार्दिक पटेल का नाम आ गया तो जिग्नेश मेवानी का भी नाम आता है, कन्हैया कुमार का नाम आता है, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, इन लोगों का कितना इम्पैक्ट गुजरात में होगा? और bjp दो हज़ार, माफ़ कीजिए, congress दो हज़ार सत्रह में सतहत्तर सीटों पर थी, कुछ विधायक चले भी गए थे। ये जो नए चेहरे आ रहे हैं जिसमें बहुत सारे तजुर्बेकार को बैकफुट पे रखा गया है, कैसे देख रहे हैं, इनका कितना फर्क पड़ेगा गुजरात के चुनाव पर और bjp से कितना मुकाबला कर पाएगी?
देखिए, congress की जो अभी वर्तमान परिस्थिति, जमीनी हकीकत है कि congress इस लड़ाई में तीसरे नंबर पे पहुंच गई है।
हम्म, बिल्कुल।
ऐसा लग रहा है कि congress ने खुद ही हथियार डाल दिए हैं। अब congress के पास कुल मिलाकर जिग्नेश मेवाणी एक युवा चेहरा है, उनका भी जो प्रभाव क्षेत्र है वो जामनगर या थोड़ा बहुत सौराष्ट्र या आदिवासी क्षेत्रों में, और congress अपना वोट बैंक इन्हीं को मान भी रही है। congress शहरी विधानसभा क्षेत्रों में कम मेहनत करती दिख रही है और ये आ, मतलब ये कसमकश congress के जो सिटिंग एमएलए हैं शहरी विधानसभा क्षेत्रों के, उनके बीच में भी है। अब देखिए, राहुल गांधी हैं भारत जोड़ो यात्रा पर। अब देखिए, और भारत जोड़ो यात्रा गुजरात से नहीं निकल रही, गुजरात में चुनाव है तो अभी महाराष्ट्र में पहुंची है भारत जोड़ो यात्रा, वहां से सौराष्ट्र बगल में।
हम्म,
मेरा मानना है कि congress को आना चाहिए, मैसेज जाता, congress से कनेक्ट हो पाती। देखिए, लोगों के मन के भीतर रुझान है congress का, लेकिन उनको समझ में नहीं आ रहा है कि congress के पास पॉलिसीज़ क्या है, ना कोई नई पॉलिसी है।
एग्जैक्टली।
जगदीप ठाकुर उनके अध्यक्ष है, वो किसी तरीके से एक्टिव नहीं दिख रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे नए अध्यक्ष बने हैं, वो उनकी एक्टिवनेस उन्होंने हिमाचल में ले देकर एक रैली की, तो तो उनका कोई ऐसा एक्टिवनेस नहीं दिख रहा है, उनकी कोई गतिविधि नहीं दिख रही। अशोक गहलोत प्रभारी हैं gujarat के, उनकी कोई ऐसी गतिविधि नहीं दिख रही, वो आते हैं एक आध प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, जैसे लास्ट उन्होंने शराब नीति पर की थी, चले गए।
एग्जैक्टली।
तो कोई गतिविधि, राजनीतिक गतिविधि congress की तरफ से नहीं दिख रही जितनी आम आदमी पार्टी की तरफ से दिख रही है।
आम आदमी पार्टी पर, बिल्कुल।
आम आदमी पार्टी ने पूरा जोर लगाया हुआ है, एक मध्यम वर्गीय परिवार के व्यक्ति को ही उन्होंने खड़ा भी किया, पत्रकार वो भी थे। तो आम आदमी पार्टी का जोर है और आम आदमी पार्टी के जोर में congress ध्वस्त हो जाएगी। और bjp का अपना जो वोट बैंक है, जैसे मैंने बात करी कि शहरी विधानसभा क्षेत्रों में bjp का वोट बैंक फिक्स है, वो नहीं हिल रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्रों में आज जैसे हम लोग गए थे और आखिरी रिपोर्ट आपने की, तो उसमें हमें मेहसाणा का ग्रामीण क्षेत्र था खरेलू, मैं दर्शकों को नाम बता दूं, तो वहाँ पे आपने जो खरेलू का वो शुरुआती गांव ही था, हाँ आम आदमी पार्टी आ चुकी है।
हम्म, हम्म, हम्म। लोगों के जहन में आम आदमी पार्टी आई है,
जैसे मैं मैंने भी मेहसाणा में ऊंझा में किया, तो ऊंझा में भी लोगों के मन में आम आदमी पार्टी को लेकर है कि एक सोच है। देखिए, एक राजनीतिक पार्टी के लिए सबसे बड़ी जो एक कह लीजिए कि अचीवमेंट जो होती है वो सोच को पैदा करनी होती है, और वही उसी सोच को bjp पैदा कर चुकी है और आम आदमी पार्टी कर रही है।
वो सोच करके, बिल्कुल
congress वो एक सोच थी, वो एक सोच थी, लेकिन वो सोच अब ख़त्म होती जा रही है।
खत्म हो गया, बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात कह रहे हैं,
तो एक रिप्लेसमेंट के रूप में लोग आम आदमी पार्टी को देख रहे हैं।
ऑप्शन में देख रहे हैं, बिल्कुल
तो हो सकता है ग्रामीण क्षेत्रों में नंबर एक और नंबर दो में आम आदमी पार्टी रहे।
रहेगी। देखिए, आज दरअसल दर्शकों जो हमारा सर्वे था वो दरअसल हम लोग मुद्दों पे बात करने वाले थे, क्योंकि राकेश सर जब जो है ग्राउंड पे रहते हैं तो फिर मैं और सुमित कैमरामैन के साथ में जो है हम लोग गुफ्तगू करते रहते हैं। सवाल ये रहता है राकेश सर की, देखिए सबसे पहले हिंदुत्व का एक मुद्दा था जो हम लोग पहला सर्वे में बात कर रहे थे, फिर उसके बाद हमारा आपने देखा कि बिल्किस बानो का जहन में आ रहा था, राम मंदिर का भी मसला आ रहा था, धारा 370 का भी आ रहा था, तो कुछ राष्ट्र के मुद्दे जो आ रहा था। लेकिन अब जैसे जैसे ग्राउंड पर जा रहे हैं तो एक महंगाई जो हर जगह हम लोग को मिल रही है, बेरोजगारी भी मिल रही है, आज एक नया किसानों का मुद्दा भी मिल गया, एमएसपी को लेकर है, उन्हें उनके फसल का जो है दाम नहीं मिल रहा है। इसको कैसे देख रहे हैं कि ये bjp के लिए कितनी बड़ी चुनौती है, इसका विपक्ष कितना फायदा उठाएगा?
देखिए, विपक्ष इसका फायदा ही नहीं उठा पा रहा है। दिक्कत विपक्ष के लिए यही है। bjp के लिए ये सबसे बड़ी चुनौती है। देखिए, ये तो एमएसपी का मसला तो है ही, या उसके अलावा मैं बता दूं भूमि अधिग्रहण का बहुत बड़ा मसला है, लेकिन विपक्ष उस बात को भुनाने में पटल पर दिख नहीं रहा, लोगों तक उस बात को पहुंचा नहीं पा रहा पा, पा रहा।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली पहुंचा ही नहीं पा
जैसे आज जब मैं कर रहा था सर्वे ऊंझा विधानसभा में, तो वहाँ पे मुख्य रूप से आपका जीरा, सौंफ, तंबाकू, राई, ये सब उत्पादन होता है।
हम्म हम्म हम्म
खेती मुख्य तौर पे यहाँ पे है।
बिल्कुल
इसके लिए पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। लोग बता रहे थे कि पंप के लिए एक एक घंटे के लिए डेढ़ सौ रुपये दे, दे घंटा डेढ़ सौ रुपया पंप चलाने के लिए देना पड़ता है।
वेट करना, हम्म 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 देना पड़ता है, हाँ
उसके अलावा खेतों में सिर्फ आठ घंटे बिजली मिल रही है।
उसके बाद मान लीजिए कि लोग बता रहे थे कि राई की फसल का तेरह सौ रुपये क्विंटल मार्केट में है, मंडी में रेट है। बाद में मंडी में रेट टूट जाता है, लोग पाँच पाँच बोरी या पाँच पाँच क्विंटल अपने घर में रखते हैं। मंडी में रेट टूट गया, तेरह सौ से हज़ार हो गया, लोगों को मजबूरन तीन सौ रुपये घाटे में बेचना पड़ रहा है।
एग्जैक्टली, बिल्कुल।
तो ये मुद्दे हैं। फ्लोराइड वाला पानी एकदम नया मुद्दा निकला कि फ्लोराइड का पानी आ रहा है, स्किन प्रॉब्लम्स हो रही हैं। फ्लोराइड के पानी से मैं दर्शकों को बता दूं कि कैल्शियम सबसे ज़्यादा आपका कैल्शियम वीक होता है, कई दर्शकों ने बताया।
हम्म।
और जब ये मुद्दा ऊंझा विधानसभा दर्शकों के बीच में पहुंचेगी तो लोग बता रहे कि लोग लंगड़े हो गए। ये एक ये एक मसला अपने आप में बहुत बड़ा है, क्योंकि देखिए घुटने, बुजुर्गों के घुटने कमज़ोर हो जाते हैं जैसे जैसे उम्र विस्तार की तरफ होती है, तो कैल्शियम भी कम होता है, ऊपर से फ्लोराइड का पानी, तो कमजोरी होने लग गई है, स्किन प्रॉब्लम लोगों ने दिखाया है। कैमरामैन हमारे सुमित बहुत अनुभवी है, उन्होंने रिकॉर्ड भी इस बात को किया है, लोग हाथ से दिखा रहे थे कि ये देखिए हमारा फ्लोराइड के पानी की वजह से ये दिक्कतें हो गई। तो देखिए जैसे जैसे हम अंदर जाएंगे, इसलिए असली जो भारत है वो ग्रामीण क्षेत्रों में, और असली जो चुनावी माहौल समझ में आता है ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों में ही असली चुनावी माहौल समझ में आता है।
एग्जैक्ट, बिल्कुल, बिल्कुल।
लोगों के मन में पॉलिटिकल पार्टी से लेके अपने स्थानीय मुद्दे हैं, उस मुद्दों पर लोग अब बात कर रहे हैं।
ये बहुत बड़ी बात है और वाकई में जैसे जैसे जा रहे हैं एक ही है। चलिए एक आखिरी सवाल की तरफ रुख करते हैं। अ, मुद्दों को आपने देख लिया, सर्वे भी देख लिया, अब उस समीकरण पे जाते हैं जो आज बहुत सारे बुजुर्गों ने भी समीकरण समझा रहे थे। आम आदमी पार्टी की लहर तो देखिए धीरे धीरे जो है, अ, गुजरात के हर कोने कोने, अ, की दहलीज पे गुजरती जा रही है, अ, पहुंच रही है। हालांकि इसका फ़ायदा कितना आम आदमी पार्टी उठाएगी ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। अ, राकेश सर, फिर अगले सवाल की तरफ रुख कर रहे हैं, फिर अगले सेशन में बातचीत करेंगे। समीकरण को फिर से एक बार प्रीडिक्शन, पिछले बार प्रीडिक्शन आपका 100 प्लस था, अब पता नहीं आगे पीछे हुआ होगा, वो तो आपका है। अ, बुजुर्गों ने भी यही समझाया कि देखिए आम आदमी पार्टी को वो 10 से 20 दे रहे हैं, आज आप तीनों पार्टी को कितने कितने दे रहे हैं और फिर अगले प्रीडिक्शन में क्या बात करेंगे और कितनी सीटें तक क्या बदलाव देखेंगे आप?
देखिए अभी भी मैं अपनी पुरानी बात पे ही हूँ, bjp को 100 प्लस ही रखते हैं, bjp 100 से 120 के बीच में है।
ठीक है।
आम आदमी पार्टी का जिस हिसाब से रुझान ग्रामीण क्षेत्रों में देखने को मिल रहा है, तो थोड़ी सी सीट हम लोग भी बढ़ाएंगे, 20 से 25 सीट।
हम्म, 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 हम्म,
और congress जो छियासठ पे है वो मेरे ख्याल से 30 से 40 पर सिमटती नजर आ रही है।
हम्म, congress को छोड़ दिया आपने?
वही congress को मैंने बोला छियासठ से वो 30 से 40 पर सिमट जाएगी।
हाँ। अच्छा।
एक सौ बयासी विधानसभा सीटों का यही समीकरण अभी समझ में आता है कि bjp देखिए 100 प्लस तो है, क्योंकि कारण है शहरी विधानसभा क्षेत्र गुजरात में बहुत है, 21 विधानसभा क्षेत्र तो आपके ठीक है अहमदाबाद में है, सात मेहसाणा में है।
हम्म। हम्म।
मेहसाणा में आप समझिए कि मेहसाणा शहरी है, ऊंझा है, यहाँ ये सब जो क्षेत्र हैं यहाँ पे bjp का रहा है, गढ़ bjp का रहा है। ऊंझा में लोग परिवर्तन चाह रहे हैं, खेरेलू विधानसभा है, ये सब जगह पे बिहार बेचारजी, माफ़ कीजिएगा, बेचारजी विधानसभा है, बेचारजी विधानसभा भी bjp का गढ़ रही है, लेकिन जगदीश वो माफ़ कीजिए बिकरजी ठाकुर वहाँ से विधायक हैं congress के।
हम्म।
तो कहीं से आज मेहसाणा में सात विधानसभा क्षेत्र हैं, हमने चार कवर किए हैं, तो कुल मिला के मेरे को ऐसा दिख रहा है कि सात में से जो बेचारजी विधानसभा congress की है वो भी यहाँ से फिसलती नजर आ रही है। यहाँ पे कहीं आम आदमी पार्टी अपना सेंधमारी करने में कामयाब ना हो जाए।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया राकेश सर इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। देखिए, सच्चाई यही है कि congress की जो लापरवाही रही है उसका जो जिम्मेदार है उनके हाईकमान ही है और इसका पूरा फायदा आम आदमी पार्टी उठा रही है। बहरहाल आपने देखा इस तीसरे सेशन में जो सर्वे रहा हमारा गांव का, हर एक सवाल, जो सवाल आपको नहीं मिल रहा है उस सवालों का जवाब भी इस वक्त लोगों के माध्यम से हम आप तक पहुँचा रहे हैं। अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में, क्योंकि कल वोटिंग है हिमाचल के लिए, तो उसके बाद से फिर congress, गुजरात चुनाव का जो प्रचार है वो और भी ज़बरदस्त तरीके से तेज होगा और उसके बाद आरोपों का दौर, इल्ज़ामों का दौर शुरू हो जाएगा। तो हर बात हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए अभी हम तमाम सहयोगियों को दीजिए इजाज़त और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे एसपी नाइन न्यूज़। नमस्कार।